तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung गैलेक्सी के कीबोर्ड के अंदर कमाल का एक हिडन फीचर ऐड ऑन किया गया है, या फिर बोल सकते हैं samsung keyboard के अंदर जो लैब वाला फीचर होता है, आपको पता होगा कि लैब का फीचर क्या होता है, जो कि टेस्टिंग वाले फीचर होते हैं, वो आपके samsung keyboard में जोड़ा गया है। कहाँ ये मिलेगा फीचर, कैसे यूज करेंगे, आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कीबोर्ड के अंदर का लैब का फीचर जो कि बहुत ही कमाल का है। तो उसके लिए मैं पहले ले जा रहा हूँ आपको सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर जनरल मैनेजमेंट में। जनरल मैनेजमेंट में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर samsung keyboard की सेटिंग पे। samsung keyboard की सेटिंग पे जाएंगे, यहाँ जाएंगे मोर टाइपिंग ऑप्शन पे, तो आप देखेंगे आपको एक नया फीचर अवेलेबल मिल रहा है जिसका नाम है इनहांस, इनहांस एक्यूरेसी। आपको दिख रहा होगा इनहांस एक्यूरेसी, और बगल में आपको लैब का साइन भी दिख रहा होगा यहाँ पर कि लैब का साइन दिया हुआ है, और अगर आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। एक्चुअली ये इसमें कुछ अभी उन्होंने बताया नहीं है वर्क कैसे करेगा, बट ये वर्क कर रहा है। कैसा वर्क कर रहा है, इसके अंदर क्या हो रहा है, एक्यूरेसी दे रहा है। मतलब कि अगर आप कुछ गलत टाइप कर रहे हैं तो वो ऑटोमेटिक उसको फाइंड कर रहा है। एक्चुअल में कैसे वर्क करेगा वो बताता हूँ आपको। लाइक, लाइक मैं आ गया हूँ व्हाट्सएप पे। अब मैं यहाँ पर कुछ भी टाइप करता हूँ, मैंने यहाँ पर लिखा, ठीक है, तो आप देखेंगे मैंने thanks की स्पेलिंग गलत लिखी थी, उसने ऑटोमेटिक ले ली। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ हेलो, मैंने हेलो की स्पेलिंग गलत लिखी है और आप देखेंगे दोबारा देखो, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा thanks की स्पेलिंग, आप देखेंगे मैंने यहाँ पर गलत लिखी है, और जैसे ही मैं स्पेस मारूंगा वो ऑटोमेटिक वहाँ पर thanks कर लेगा। तो ये ऐसे एक्यूरेसी काम करती है। आप बोलेंगे तो ऑटो करेक्ट है, बट ये ऑटो करेक्ट नहीं है, ये, अ, ऑटो करेक्ट नहीं है, ये ऑटो करेक्ट नहीं है, ये वहाँ पर आप ये बोल सकते हैं एक्यूरेसी वाला फीचर। लाइक मैंने यहाँ पर welcome लिखा, आप देख रहे होंगे इसकी स्पेलिंग मैंने गलत लिखी, बट वो उसने ऑटोमेटिक रेक्टिफाई कर ली। अगर मैं वहाँ से उसको बंद कर दूँ इस फीचर को, तो आप देखेंगे उसके बाद ये एक्चुअल में कैसे वर्क करेगा। मैंने यहाँ पर गया samsung keyboard की सेटिंग में, यहाँ पर गया मोर में, और मैंने यहाँ से इसको ऑफ कर दिया। ऑफ करने के बाद मैं वापस गया यहाँ पर, यहाँ पर गया, और अब मैं यहाँ पर, और अब मैं यहाँ पर वापस वैसे ही टाइप करता हूँ। लाइक मैंने लिखा thank, तो आप देखेंगे अब यहाँ पर कुछ भी नहीं हो रहा। मैं पूरा हटा भी दूं तो भी वो वर्क नहीं कर रहा है। आप तो ये ऐसे वर्क करता है और एक्चुअल में अभी तक इसका कुछ यूज़ नहीं आया। अगर आपको लगता है कि इसका यूज़ कुछ और है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे लगता है इसका यूज़ यही है। तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई प्लीज़ लाइक जरूर करना, और अगर लगता है कि आपको मेरी वीडियो कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार Subscribe जरूर कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो thank you दोस्तों, और हो सके तो मैं इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।